Hello students, now welcome to Target Focus one step toward success best learning platform YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश सामान्य अध्ययन का सेशन नंबर थर्ड। तो dear students, I hope so आप सभी सीरीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज की सेशन में भी हम डिस्कस करेंगे जिला कांगड़ा का संक्षिप्त इतिहास। तो वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा क्योंकि जितने भी सेशन लग रहे हैं ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जैसे ही हमारा जिला कांगड़ा का संक्षिप्त इतिहास खत्म होता है तो उसके बाद हम डिस्कस करेंगे जिला कांगड़ा के एमसीक्यू। और जिस किसी ने भी अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंच सके। Target Focus आप सभी को प्रोवाइड कर रहा है free video lecture, PDF notes और आपको Target Focus पे हंड्रेड परसेंट सेटिस्फेक्शन होने वाला है। तो कंटिन्यू कर लेते हैं आज के सेशन को। तो लास्ट हमने डिस्कस किया था राजा धर्मचंद के बारे में, तो आज हम डिस्कस करेंगे राजा जयचंद। तो राजा जयचंद जो है पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में जो है गद्दी पर बैठे थे, कांगड़ा की गद्दी पर बैठे थे पंद्रह सौ सत्तर में। और किसी कारण जो है अकबर जयचंद के व्यवहार से रुष्ट हो गया और उसकी नेक नियति पर संदेह करने लगा। उसने राजा को दिल्ली बुलवाया और संभवतः राजा जयचंद भी अकबर के मन की बात को भांप गया था। और राजा जयचंद्र जो है उसने शाही हुक्म की तालीम करने में ही अपना भला माना, पर जाते समय उसने नाबालिग पुत्र विधिचंद को जसवां के राजा गोविंद चंद जो उन्हीं के वंशज से थे की देखरेख में स्वयं अकबर से मिलने दिल्ली चला गया। पर गुलेर के इतिहास में जो है लिखा मिलता है, अकबर ने कुछ अज्ञात कारणों से संदेह के तहत राजा जयचंद को गिरफ्तार करने के लिए गुलेर के राजा रामचंद को भेजा था, जो पूर्णतः सत्य नहीं प्रतीत होता है, बिकॉज जो राजा जयचंद्र थे वो स्वयं जो है अकबर से मिलने दिल्ली गए थे। तो बहुत समय बीतने के बाद जब राजा जयचंद्र वापस नहीं लौटा तो उसके पुत्र विधिचंद ने यह समझ लिया कि उसके जो पिता है उसको मौत के घाट उतार दिया है। यानी जो विधिचंद है वो उस समय एक नाबालिग था, उसने क्या कर लिया, यानी वो जो है अपने पिता को मृत मानता था। यानी उसने जब बहुत समय हो गया कि राजा जयचंद्र वापस नहीं आया तो उसने समझ लिया कि अकबर ने जो है उसके पिता को मौत के घाट उतार दिया है। और जो विधिचंद है उसने क्या कर दिया, अपने पिता की हत्या का बदला लेने की सोची और उसने जो है अकबर के विरुद्ध जो है विद्रोह खड़ा कर दिया। पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में अकबर के खिलाफ उसने विद्रोह कर दिया और अकबर ने पंजाब के वायसराय या फिर पंजाब के सूबेदार हुसैन कुली खां को विद्रोह को दबाने के लिए भेजा और उसको आदेश दिया कि नगर कोट को जो है विधिचंद से छीन कर राजा बीरबल को जो है जागीर के रूप में दे दिया जाए। अकबर ने हुसैन कुली खां को आदेश दिया था कि जो नगरकोट का एरिया है वो जो है किसको दे दिया जाए, जागीर के रूप में बीरबल को दिया जाए। अब क्या हो गया, बीरबल मुगल सेना के साथ नगरकोट किले पर कब्जा करने के लिए उसकी ओर बढ़ा और रास्ते में ही जो है उन्होंने नूरपुर के राजा भक्तमल को पकड़ लिया और बैरम खान जो थे उनको लाहौर में पकड़ लिया। और जो कोटला किला था, कोटला किला जो है नूरपुर से बीस मील की दूरी पर स्थित था।
जिस पर कांगड़ा के राजा ने बलपूर्वक कब्जा किया था, जो मूल रूप से जो है गुलेर के राजा रामचंद्र का था। और कोटला किले को जो है मुगल सेना ने कांगड़ा से छीन लिया और उसे जो है गुलेर के राजा रामचंद्र को सौंप दिया। और इसके बाद जो है पहाड़ का सारा इलाका जो है बीरबल को जागीर में मिला और इस समाचार को सुनकर जो है स्थानीय राजाओं में भी असंतोष फैल गया। और उसके बाद जो है कांगड़ा के सेना का नेतृत्व किया था जसवां के राजा गोविंद चंद ने, क्योंकि उस वक्त जो है विधि चंद जो है वो नाबालिग थे और जो राजा जयचंद थे उन्होंने क्या है विधि चंद को किसके संरक्षण में छोड़ के गए थे, वो राजा गोविंद चंद के संरक्षण में छोड़ के गए थे। और जब कांगड़ा किले पर कब्जा मुगलों के लिए अनुकूल लगा तो मैदानी इलाकों से खबर पहुँची कि अकबर के रिश्तेदार इब्राहिम हुसैन मिर्ज़ा और मसूद मिर्ज़ा ने पंजाब पर आक्रमण किया और जो मुगल सेना जो है अब मिर्ज़ाओं के विरोध के लिए पंजाब के लिए प्रस्थान कर गई और विवश होकर जो है हुसैन कुली खां को कांगड़ा के साथ जो है सुलह की बात करनी पड़ी, सुलह की बात चलानी पड़ी और विधि चंद की ओर से जो है सुलह की सारी बातचीत जसवां के राजा गोविंद चंद ने की थी। हुसैन कुली खां और गोविंद चंद के बीच जो सुलह हुआ था उसकी चार मुख्य शर्तें रखी थी। पहली शर्त थी कि राजा अपनी एक लड़की अकबर से ब्याह दें और दूसरी शर्त थी संतोषजनक कर प्रस्तुत करें और तीसरी शर्त थी अपने किसी विशेष संबंधी को भेजें ताकि यदि जो है शर्त बादशाह यानी अकबर बादशाह को संतोषजनक या फिर पसंद ना आए तो बादशाह के पास जो वो व्यक्ति है वो बतौर बंधक के तब तक रहेगा जब तक कि किला खाली ना कर दिया जाए। और जो चौथी शर्त रखी थी वो ये थी कि यह प्रांत जो है यानी कांगड़ा जो है यानी नगरकोट जो है ये राजा बीरबल को जागीर के रूप में दे दिया जा चुका है और राजा गोविंद चंद जो है उन्हें काफ़ी धन प्रदान करे जिससे उन्हें इसे छोड़ देने के लिए राज़ी किया जा सके। और जो चारों शर्तें थी ये गोविंद चंद यानी राजा को जो है चारों शर्तें अपने लिए हित कर लगी और उसने क्या कर लिया, हुसैन कुली खां को पाँच मन सोना और कुछ अन्य बहुमूल्य वस्तुएँ दे दी। और जो है हुसैन कुली खां है उसने क्या कर दिया, इसे लिया और वो चलता बना। और मिर्ज़ाओं के विरोध के लिए जो है मुगल सेना पंजाब की ओर बढ़ी। इस प्रकार जो है अकबर की सेना किले को ना जीत सकी। ऐसा लगता है कि घेराबंदी उठ जाने के कारण जो है जयचंद को छोड़ दिया गया और उसने जो है वापस कांगड़ा आकर अपना राजपाट संभाला। परंतु जो सुलह हुआ था वो किस किस के बीच होता, गोविंद गोविंद चंद और हुसैन कुली खां के बीच। तो उसमें जो है बीरबल ठगा गया, यानी उसने क्या कर दिया, अकबर के पास गया और अकबर ने जो है बीरबल को वादा किया था कि कांगड़ा को उस बीरबल के लिए जो है जागीर के रूप में दे दिया जाए। इसलिए अकबर ने क्या कर दिया, टोडरमल को इस उद्देश्य से कांगड़ा भेजा कि वो पहाड़ी राजाओं से कुछ इलाका लेकर बीरबल के लिए जागीर का प्रबंध करे। और टोडरमल ने क्या कर दिया, साठ गाँव कांगड़ा से लिए और रिहलू का एरिया यानी रिहलू का इलाका जो है ये किससे लिया था, चंबा से लिया था और बीरबल को जागीर के रूप में दे दिया था। और अकबर को बताया गया था कि जो कांगड़ा है ये चार चीज़ों के लिए प्रसिद्ध है, नई नाक का निर्माण, आँखों के रोग का इलाज और बासमती चावल और मजबूत किला। और साथ ही साथ ये भी कहा जाता है कि अकबर ज्वालामुखी मंदिर में दुर्गा के दर्शन के लिए गया था, यानी दुर्गा देवी के दर्शन के लिए गया था। तो देवी की परीक्षा लेने के लिए जो है अकबर ने अग्नि को शांत करने के लिए जो है एक कुल का निर्माण किया था, यानी पानी की एक कुल वाटर स्ट्रीम बनाई थी उसने, परंतु जो है वो इस काम में सफल ना हो सका और जो ज्योतियाँ हैं वो ज्यों की त्यों जलती रही। यह देखकर सम्राट अकबर देवी का उपासक बन गया था और उसने सोने का एक छत्र देवी के लिए नियमित चढ़ाया, यानी अकबर ने जो है सोने का एक छत्र ज्वालामुखी यानी दुर्गा देवी के लिए चढ़ाया था। और 1585 में जो है राजा जयचंद की मृत्यु हो गई थी। उसके बाद जो राजा बने थे वो बने थे उनके पुत्र विधिचंद।
तो आज के सेशन में इतना ही करते हैं। उम्मीद है आप सभी को आज का सेशन पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए Target Focus यूट्यूब चैनल को और बने रहिए हमारे साथ।